नमस्ते बच्चों स्वागत है आपका हिंदी की कक्षा में तरंग हिंदी पाठ्य पुस्तक बाइप्रेन रूट सीरीज से हम करने वाले हैं पाठ संख्या चार और पाठ संख्या चार है अंतर राश्ट्रिय योग दिवस तो चलिए देखते हैं क्या है इसमें हमारे लिए य तो यहां कुछ योगासन दिये हुए है आपको इने पहचानना है इनके नाम लिखने है और इनके विशय में भी बताना है कि इने करने से क्या-क्या लाब होते हैं अब अंतर राश्ट्रिय योग दिवस हमारे पाठ का नाम है तो हम योग से जुड़ी हुई कुछ बाते कर देंगे तो पार्ट में प्रवेश करते हैं इस पार्ट में विशुद भार्तिय जीवन पद्धिती योग के बारे में जानकारी दी गई है इसमें अंतर राश्ट्रिय ख्याती मिलने तथा अंतर राश्ट्रिय योग दिवस के रूप में मान्यता मिलने के विविद पहलों पर प्रकाश डाला गया है योग क्या है यह हमें क्या सिखाता है और इसके द्वारा हम तन मन को कैसे स्वस्थ रख सकते हैं इत्यादी बातों की चर्चा की गई है अंतर राश्ट चीन पद्यती की आज पूरी दुनिया में सरहना हो रही है आए शुरू करते हैं मानव और प्रक्रती का अभिन एवं अटोट संबंद है जन समुदाय मतलब यहां पर जो प्रक्रती में लोग हैं प्रक्रती के जितना निकट रहेगा उसके नियमों का पालन करेगा उतना ही उर्जावान और स्वस्थ बना रहेगा प्रक्रती से दूर रहने के प्रयास में उसकी सुक शांती छिन जाएगी तथा उसका तन्मन कलुशित होता जाएगा इसे लिए ज्यानी लोग मनुश्यों को प्रक्रती के साथ प्रयास पूर्वक जुड़े रहने की सलाह देते हैं मौसम के अनुकूल सही समय पर सोना, जागना, पढ़ना लिखना, हेलकूत, व्यायाम तथा उचत खान पान ये सब प्रक्रती से जुड़ने के ही तो प्रयास हैं इनी प्रयासों में से एक अत्यंत सफल प्रयास है योग योग प्रक्रती और मानव के संबंद की विज्ञानिक आधार पर व्याख्या करता है और मनुष्य को प्रक्रती के अधिक से अधिक निकट वने रहने का मार्क सुझाता है हमारा शरीर पांच तत्वों से मिलकर बना है यह तत्व है प्रत्वी जल अगनी वायू और आकाश प्रक्रती भी इनी पांच तत्वों के मिल से बनी है योग हमें इन तत्वों का सामंजस्य पूर्ण उपयोग करना सिखाता है हमारे रिशी मुनियों ने हजारों साल पहले ही इसके प्रयोग कर लिये थे कि किस प्रकार के परिश्रम से भूख अच्छी लगती है भोजन भली प्रकार बचता है और किस प्रकार के परिश्रम से शरीर में जल और वायू का भली प्रकार उप्योग होता है परिश्रम करने के ऐसे विशेश प्रकारों को ही योग आसनों के रूप में मान्यता दी गई योग आसनों के समू को योगिक क्रियाएं कहा जाता है ये योगे क्रियाएं हमें अपनी शारीरिक एवं मानसिक शम्ताओं का भरपूर उप्योग करने के उप्योग्य बनाती हैं योग एक अद्बुत विद्या है जिससे उपापचय की क्रिया दुरुस्त होती है और श्वसन क्रिया संतुलित होती है उपापचय मतलब बच्चों जो हम भोजन पचाते हैं और श्वसन क्रिया जो हम सास लेते हैं और सास छोड़ते हैं हमारे शरीर में रोगों से लड़ने की शमता बढ़ती है बड़ी से बड़ी बिमारी से लड़ने के लिए शक्ती का संचार होता है योग को आप जादू भी कह सकते हैं नियमित योग करने से जीवन के प्रती उत्साहा बढ़ता है और मन में सकारात्मक भाव कुद्पन होते हैं हमारे अंदर धैर्य, आत्म विश्वास, ध्रणता, आदी गुण विक्सित होते हैं योग के लाभों को दुनिया भर के लोगों तक पहुचाने के लिए पिछले कुछ वर्षों में सराहनिये प्रयास किये गए हैं छिटपुट कोशिशे तो बहुत पहले से होती रही हैं परंतु अंतर राष्ट्रिय योग दिवस मनाने की पहल के साथ ही योग को एक विश्व व्यापी पहचान मिल गई है अंतर राष्ट्रिय योग दिवस पहली बार 21 जून 2015 को मनाया गया जिसकी पहल भारत के प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 27 सितंबर 2014 को सन्यूक्ट राष्ट्र महसबा में अपने भाशन से की थी अपने भाशन में उन्होंने योग के चमतकारों का उल्लेक किया और दुनिया भर के लोगों से उस प्रणाली से लाब उठाने की अपील की भारत की इस पहल को भरपूर वैश्विक समर्थन प्राप्त हुआ नेपाल, सन्यूक्ट राज अमेरिका, कनाडा, चीन, मिस्त्र, सहित दुनिया के 177 से अधिक देशों ने भारत के इस सकारात्मक प्रस्ताव का समर्थन किया 11 दिसंबर 2014 को 193 सदस्य है, सन्यूक्ट राश्ट्र महासबा ने सर्व सम्मती से हर वर्ष 21 जून को अंतर राश्ट्रिय योग दिवस के रूप में मनाये जाने को अपनी मंजूरी दे दी इस तरह 21 जून 2015 को विश्व भर में पहला अंतर राश्ट्रिय योग दिवस मनाया गया, जिसमें दुनिया भर के लाखों लोगों ने भागीदारी की लोग न्यूयोक, लंदन, डिल्ली, टोक्यो, आदी संसार भर में फैले विभिन स्थानों पर एकत्रित हुए तथा योग्य योग शिक्षकों के निर्देशन में उन्होंने योगिक आसन किये अमेरिका, जापान, रूस, ब्रिटेन, आदी देशों के राश्ट्रा ध्यक्षों द्वारा योग को लेकर दिखाई गई दिल्चस्पी से यह सिद्ध हो गया कि योग के इस चादू को देखकर सभी विस्मित है और खुश भी दुनिया को ऐसा लग रहा है जैसे उन्हें स्वास्थ्य का एक नायाब खजाना मिल गया हो यह पहला अफसर था जब विश्व भर में इतनी बड़ी संख्या में लोगोंने योगिक क्रियाएं की भारत में पहले अंतर राश्रिय योग दिवस को मनाने के लिए विशेश तयारिया की गए योग दिवस का मुख्य समारो दिल्ली में आयोजित किया गया जिसमें लगबक 36,000 लोगोंने भाग लिया प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी ना केवल इस कारे क्रम में शामिल हुए बलकि उन्होंने अग्रिम पंक्ति में बैटकर सब लोगों के साथ योग भी किया दुनिया भर के लोगोंने इस कारे क्रम का सीधा प्रसारण देखा संभवत है ऐसा अनुपम द्रश्य पहले कभी नहीं देखा गया राजपत पर हुए इस समारो ने दो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स की स्थापना की एक तो दुनिया की सबसे बड़ी योग क्लास यानी 35,985 लोगों द्वारा एक साथ योगा भ्यास करना और दूसरा 84 देशों के लोगों द्वारा एक साथ भाग लेने का रिकॉर्ड पहले अंतरराश्ट्रिय योग दिवस के उपलक्ष में भारत की तक्तकालीन विदेश मंत्री श्रीमती सुष्मा स्वराज ने सन्युक्त राश्ट्र में आयोजिस समारो की अध्यक्षता की टाइम स्क्वायर से पूरी दुनिया के दर्शकों के लिए इसका प्रसारण किया गया इससे संपूर्ण विश्व में लोगों में योग के प्रती समझ बड़ी दूसरा अंतरराश्ट्रिय योग दिवस भी पूरी दुनिया में पूरे उत्साहा के साथ मनाया गया भारत के आयोश मंत्रालय द्वारा सभी सरकारी विभागों को पत्र जारी कर दूसरे अंतरराष्ट्रिय योग दिवस को जोर शोर से मनाने तथा इसमें युवाओं की अधिकादिक भागीदारी पर बल दिया गया 21 जून 2016 को आयोश मंत्रालय ने the national event of mass yoga demonstration नामक एक समारो का आयोजन चंदीगड में किया था जिसमें अन्य लोगों के साथ भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी ने भी भाग लिया था अंतर राश्ट्रिय योग दिवस 2016 का विशय था connect the youth मुख्य समारो हरियाना और पंजाब की सम्मिलित राजधानी चंदीगड में आयोजित किया गया जिसमें अन्य गण मान्य लोगों के साथ साथ देश के प्रधान मंत्री ने भी भाग लिया हजारों लोग जब एक साथ योग कर रहे थे तो एक दुरलब साद्रिश्य दिखाई दे रहा था विभिन राजियों की राजधानियों तथा अन्य स्थानों में भी राजनेताओं और आम लोगों ने भी एक साथ बैठ कर योगासनों को संपन्न किया सन्युक्तर राश्ट्र में भी भारत के स्थाई मिशन ने इस अफसर पर समारों का आयोजन किया जिसमें कन्वर्जेशन विद योगा मास्टर्स योगा फॉर्दा अचीव्मेंट ओफ सस्टेनिबल डेवलप्मेंट गोल्स यानि स्थाए विकास के लिए योग को मुख्य बिंदू माना गया अमेरिकी राजधानी के कैपिटल हिल से लेकर न्यू योग के सन्युप्त राष्ट्र मुख्याले तक देश के कई शहरों में योग कारेक्रम के आयोजन किये गए संपूर्ण विश्व योग उर्जा से तरंगायत हो उठा योग भारतिय रिश्यों की खोज है भारत में ही योग का विकास हुआ महरिशी पतंजली ने योग सूत्र नामक पुस्तक लिखी जिसमें अश्टांग योग के नाम से योग को आठ भागों में बाटा गया इस पुस्तक में योग की एक एक क्रिया के शरीर पर पढ़ने वाले सूक्ष्म से सूक्ष्म प्रभावों का विस्तार से वर्णन किया गया है आज विज्ञानिक जानकर हैरान है कि योग से उच्छ रक्तचाप, हृदय रोग, मानसिक विकार, अवसाद, यक्रत और गुर्दे के रोग, फेफडों के रोग, संक्रामक रोग, मदु में, यहां तक की जानलेवा, कैंसर, टीबी, आदी रोग भी ठीक होते दिख गए है योग का सकारात्मक पहलु यह है कि योगिक आसन प्राणायाम आदी करने के लिए बहरी साधनों की आवश्यक्ता नहीं होती है बस प्रक्रती की गोद में कहीं भी स्वच और हवाधार स्थान में योग किया जा सकता है हाँ योग करने के लिए चित्त की शांती बहुत आवश्यक है हडबड़ी में योग आसन नहीं किये जा सकते इसलिए योग आसन करने और उनका पूरा लाप पाने के लिए प्रारंब में गुरु के मार्ग दर्शन की आवश्यक्ता होती है गुरु ही सही प्रकार से आसन और प्राणायाम कराते हैं। योग का लाप, स्त्री, पुरुष, बच्चे सभी उठा सकते हैं। अपनी अपनी आवश्यक्ताओं के अनुरूप तथा विशेश प्रकार के लाब पाने के लिए विशेश प्रकार के योग आसन करने होते हैं जैसे बच्चों की स्मरण शक्ती बढ़ाने उनका पढ़ाई में मन लगाने तथा बढ़ते शरीर की आवश्यक्ता के अनुरूप अलग-अलग प्रकार के योग आसन करने होते हैं और किसी रोग को ठीक करने के लिए अलग-प्रकार के आसन अतह गुरू की देखरेक में ही योगिक क्रियाएं करना आवश्यक है जिससे हमें योग का पूरा लाव मिल सके भारत को दुनिया पुर्शार्थी योगियों के देश के रूप में जानती है यहां एक से बढ़कर ए 21 जून 2021 को मनाया गया इसका विशय था योगा फॉर वेलनेस आटवा योग दिवस 21 जून 2022 को मनाया गया इसका विशय था मानवता के लिए योगा योग के चमतकारी प्रभावों के साथ-साथ आयुर्वेद के लाबों को भी दुनिया भर में प्रचारित-प्रसारित करने में इसकी सरानिय भूमिका है वस्तुत है योग प्रक्रती के निकट आने और प्रक्रती के अनुरूप जीवन जीने का सहज सरल मार्ख है प्रति दिन आदे घंटे योग करके भी हम शरीर को स्वस्थ और मन को उर्जावान रख सकते हैं निराशा को दूर भगा सकते हैं तथा आशावान होकर सफल जीवन का आनंद ले सकते हैं हर वर्ष 21 जून को मनाया जाने वाला अंतर राश्रिय योग दिवस हमें अपने देश की स्वस्थ परंपरा योग और इसके सुखत परिनामों की याद दिलाता रहेगा ध्यान रहे कि योग न केवल तन मन को स्वस्थ दियानक समस्याओं के स्थाई समाधान में भी सहायक सिद्ध हो सकता है अंतर तह योग ही वह साधन है जिस पर सारी दुन्या का सुखत भविश्य अवलंबित है तो बच्चों कैसा लगा आपको योग के लाभों के बारे में जानकर और अंतर राश्रिय योग दिवस के बा आदा घंटा योग को शामिल जरूर करें चलिए आगे चलते हैं यहां हमें दिये हुए हैं कठिन शब्द जो आपको अपनी उत्तर वुस्तिका में लिखने हैं प्रक्रती अभिन अटूट जन समुदाय उर्जावान अनुकूल व्याख्या सामंजस्य पूर्ण शमताओं आगे हमें दिये हुए हैं कुछ शब्द जो आपको याद भी करने हैं और अपनी पाठ्य पुस्तिका में भी लिखने हैं अभिन का अर्थ हैं गहराई से जुड़ा अनिवार्य सीधा प्रसारण जिस समय कारेक्रम आयोजित किया जा रहा है उसी समय दिखाना उर्जावान चुस्ती फूर्ती से भरपूर उपलक्ष अवसर व्याख्या वर्णन किसी के बारे में विस्तार से समझाना तरंगायत तरंग के रूप में फैला प्रसारत सामंजस्यपूर्ण तालमेल बिठाना जान लेवा घातक प्राण लेने वाला उपापचे शरीर में होने वाली र मार्क दर्शन सही रास्ता दिखाना प्रेणा देना सर्वसम्मती सबकी सहमती सरानिय प्रशंजा के योग्य विस्मित हैरान अबलंबित निर्भर आश्रित नायाब अनूठा तो बच्चों ये आपको याद भी करने हैं और अपनी उत्तर पुस्तिखा में लिखना आप न में बताओं क्या पढ़ा मानव का प्रक्रती से किस प्रकार संबंद है मानव का प्रक्रती से अटूठ और अभिन संबंद है जन समुधाए जितना प्रक्रती के निकट रहेगा और उसके नियमों का पालन करेगा उतना ही उर्जावान और स्वस्थ बना रहेगा यदि मनुष्य प्रक्रती से दूर हो जाएगा तो उसका तन मन कलुशित होता जाएगा इसलिए हमारे ज्यानी लोग मनुष्यों को हमेशा प्रक्रती से जुड़े रहने की सलहा देते हैं मनुष्य को प्रक्रती के अधिक से अधिक समीब बने रहने का मार्क कौन सुझाता है योग मनुष्य और प्रक्रती के संबंद की वैज्यानिक अधार पर व्याक्या करता है और मनुष्य को प्रक्रती के अधिक से अधिक समीब बने रहने का मार्क सुझाता है हमारा शरीर कितने और कौन-कौन से तत्वों से मिलकर बना है हमारा शरीत पांच तत्वों से मिलकर बना है और यह तत्व है प्रिथ्वी जल अगनी वायू और आकाश योगद्वारा कौन सी क्रिया दुरुस्त होती है योगद्वारा उपापचय की क्रिया दुरुस्त होती है चलिए आगे चलते हैं सही विकल पर सही का चिन लगाओ योग प्रकृती तथा मानव के मध्य संबंदों की किस आधार पर व्याख्या करता है वे ज्यानिक आधार पर व्याख्या करता है प्रथम अंतराश्ट्रिय योग दिवस का मुख्य समारो कहां हुआ था? दिल्ली तो मैंने यहाँ पर नई दिल्ली पर सही का चिन लगा दिया है दूसरे अंतराश्ट्रिय योग दिवस का विशय क्या था? कनेक्ट दा यूद योग किन की खोज है? योग हमारे भारतिय रिश्यों की खोज है योग सूत्र नामक पुस्तक किन की रचना है? पतंजली की रचना है निम्नलिखेत प्रश्णों के उत्तर लिखो पाठ में नायाब खजाना किसे कहा गया है? पाठ में नायाब खजाना स्वास्थ्य को कहा गया है विश्व भर में प्रथम अंतरराश्ट्रिय योग दिवस कब मनाया गया? विश्व भर में प्रथम अंतरराश्ट्रिय योग दिवस 21 जून सन 2015 में मनाया गया प्रथम योग दिवस का समारो कहा आयोजित किया गया? प्रथम योग दिवस का समारो नई दिल्ली में आयोजित किया गया आठवे अंतरश्ट्रिये यूग दिवस का विशय क्या था? मानवत्ता के लिए योग योग से होने वाले फायदों का संक्षेप में वर्णन करो योग हमारे शरीर को स्वस्थ और मन को उर्जावान बनाता है योग हमारी श्वसन क्रिया को नियंत्रित करता है और हमारी उपापचे की क्रिया को दुरुस्त करता है निराशा को दूर भगाता है और हमें आशा की और ले जाता है योग हमें कई रोगों से मुक्ती दिलाने में सहायक होता है योग हमें प्रक्रती से जोड कर रखता है, शरीर में रोगों से लड़ने की शमता बढ़ती है, योग से जीवन के प्रती उत्सहा बढ़ता है, हमारा मन प्रसन रहता है, तो हम जीवन के प्रती पूर्ण रूप से उत्साहित रहते हैं, मन में योग करने से सकारात्मक भाव उत्पन होते हैं, हर्ष, आत्मविश्वास, ध्रणता, आदी ये सभी गुण योग करने से हमारे अंदर विक्सित होते हैं तो ये थे बच्चों योग से होने वाले कुछ लाव अंतर राश्ट्रिय योग दिवस पहली बार कब और किस प्रकार आयोजित किया गया अंतर राश्ट्रिय योग दिवस पहली बार 21 जून 2015 को दिल्ली ने आयोजित किया गया इसमें न्यूयोक, लंदन, दिल्ली, टोक्यो, आदी संसार भर में फैले विभिन स्थानों पर अनेक लोग एकत्रित हुए और उन्होंने प्रशिक्षित योग शिक्षकों के निर्देशन में योगिक क्रियाएं की प्रतम अंतर राश्ट्रिय योग दिवस के अफसर पर कौन से गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड दर्ज हुए सबसे पहला था दुनिया की सबसे बड़ी योगा क्लास यानि 35,985 लोगों द्वारा एक साथ योगा भ्यास करना और दूसरा रिकॉर्ड था 84 देशों की लोगों द्वारा एक साथ भाग लेने का रिकॉर्ड दूसरा अंतर राश्ट्रिय योग दिवस कब कहां और किस प्रकार मनाया गया दूसरा अंतर राश्ट्रिय योग दिवस 21 जून 2016 को चंदीगड में आयोजित किया गया और इसका विशय था कनेक्ट दा यूद इस दिन आयोश मंत्राले ने नेशनल इवेंट और मास योगा डेमोंस्ट्रेशन नामक एक समारों का आयोजन किया और जिसमें अन्य लोगों के साथ भारत के प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने भी भाग लिया था तो बच्चों आशा करती हू में से आदे घंटे का समय निकाल कर योग प्री आएं जरूर करेंगे और हमेशा स्वस्त रहेंगे आभार मिलते हैं नए पार्ट के साथ